कहते हैं आवशकता आविशकार की जननी होती है खास कर संसाधनों की कमी के दौरान ऐसा कोई आविशकार हो जाए जिससे न केवल जरूरी मदद मिले बल्कि ये कारगर भी साबित हो तो इसकी एहमियत काफी बढ़ जाती है कोरोना काल में इसराइली इंवेंटर्स ने कोरोना वाइरिस से हर समय सुरक्षित रहने के लिए एक रिमोट कंट्रोल मास्क विक्सित किया है इसे खाना खाते वक्त भी उतारने की ज़रूरत नहीं होगी बताया गया कि ऐसे मास्क के साथ अगर आप रेस्ट्रों में या भीटभाड वाली जगहों पर खाना खाने जाते हैं तो वो कम जोखिम भरा होगा मास्क में होटों के उपर जगह दी गई है तांकि भूझन को आराम से मुह में डाला जा सके हाला कि बताय गया कि इस प्रक्रिया को आईस्क्रीम या सौस के साथ निभाई जाने से गड़बढ हो सकती है इस मास्क को रिमोट से खोला जा सकता है या फिर जब खाना नस्दिक आ रहा होगा तो मास्क खुद बखुद खुल जाएगा वही मास्क बनाने वाली कंपनी ने कहा कि वो इस महीने के भीतर मुखोटे का निर्मान शुरू करने की योजना बना रही है और उसने पहले ही पेटेंट प्रस्तुत कर दिया है कंपनी ने कहा कि ये मास्क लगभग 2500 रुपे की कीमत पर बाजार में उपलब्ध होगा हुआ झाल